दोस्तों, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने चार और बैंकों पर प्रतिबंध लगा दिया है। तो आज के इस वीडियो में देखेंगे कि किस तरह का प्रतिबंध लगाया गया है। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा, हो सकता है इन चारों बैंकों में आपका भी अकाउंट हो। दोस्तों, इन चारों बैंकों पर प्रतिबंध लगाया गया है, लाइसेंस रद्द नहीं किया गया है। और दोस्तों, प्रतिबंध एक लिमिटेड टाइम तक लगता है और कुछ सीमित सुविधा तक ही प्रतिबंध लगाया जाता है। और हाँ, अगर ये चारों बैंक अपने स्थिति को ठीक नहीं करेंगे तो हो सकता है कि इनके लाइसेंस भी रद्द हो जाए। दोस्तों, जब बैंकों पर प्रतिबंध लगता है तो बहुत सारे सेवाएं बंद कर दिए जाते हैं और ग्राहकों को नए-नए सेवाएं देना भी बंद कर दिया जाता है। जैसे कि बैंक लोन नहीं दे सकती है और नए ग्राहकों का अकाउंट भी नहीं खोल सकती है और बहुत सारे सेवाएं बंद हो जाती हैं। तो दोस्तों, आइए देख लेते हैं कि वे कौन-कौन से चारों बैंक हैं जिस पर प्रतिबंध लगाया गया है। तो दोस्तों, बैंकों के नाम की बात करें तो वे बैंक है दिल्ली का रामगढ़िया कोऑपरेटिव बैंक, मुंबई का एसडीसी बैंक, मध्य प्रदेश का सांधली कोऑपरेटिव बैंक और कर्नाटक का शारदा कोऑपरेटिव बैंक। तो, तो दोस्तों, यही चारों बैंकों पर प्रतिबंध लगाया गया है। तो दोस्तों, अब देखते हैं कि इन चारों बैंकों पर क्या प्रतिबंध लगाया गया है। दोस्तों, ये चारों बैंक अपने ग्राहकों को लोन नहीं दे सकती है और इन बैंकों से ग्राहक अपने मर्जी से जितना मन करे उतना पैसा नहीं निकाल सकते हैं। अब इन बैंकों से पैसा निकालने का लिमिट सेट कर दिया गया है, अब आप उस लिमिट से ज़्यादा पैसा नहीं निकाल सकते हैं। तो दोस्तों, आइए इन बैंकों से पैसा निकालने के लिमिट को देखते हैं। तो लिमिट की बात करें तो दिल्ली के रामगढ़िया कोऑपरेटिव बैंक और मुंबई का एसडीसी बैंक से ग्राहक पचास हज़ार तक ही रुपया निकाल पाएंगे। बात करें मध्य प्रदेश के सांधली बैंक की, तो इस बैंक का लिमिट है पैंतालीस हज़ार। इस बैंक से आप पैंतालीस हज़ार रुपया ही निकाल पाएंगे। और अब बात करें सांधली महिला कोऑपरेटिव बैंक की, तो इस बैंक से आप सिर्फ सेवन थाउजेंड मतलब कि सात हज़ार रुपया ही निकाल सकते हैं, चाहे इन बैंकों में आपका पैसा कितना भी हो। तो दोस्तों, अब देखना होगा कि इन बैंकों से प्रतिबंध कब हटाया जाता है। प्रतिबंध कुछ लिमिटेड दिनों तक ही लगाया जाता है और, और उस लिमिटेड दिन तक बैंक प्रतिबंध लगाने के कारण को ठीक कर लेती है तो फिर उसके प्रतिबंध को हटा दिया जाता है। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वीडियो में। दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और प्लीज़ आप जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा।